हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है JK Study Online. तो दोस्तों आज आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया वाले टॉपिक से मैं जो हूँ ये वीडियो लेकर आया हूँ। तो दोस्तों ये हमारा पॉलिटी का एक टॉपिक है, fundamental rights, DPSP बोले तो directive principles of state policy and fundamental duties से जो है हम आपके लिए टॉप के तीस सवाल लेकर आए हैं। तो ये सवाल आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होने वाले दोस्तों, आपके आने वाले एग्जाम्स में इनमें से कुछ ना कुछ ज़रूर पूछा जाना, पूछा जाएगा। तो दोस्तों ये आपके लिए कितना हेल्पफुल साबित होगा आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको बता देना चाहूँगा कि अगर आप चैनल पर नए हो या फिर आपने हमारे चैनल को पहली बार विजिट करा हुआ है तो आप जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ जो है बेल आइकन भी ज़रूर दबाएँ दोस्तों, और कमेंट करते रहिए, शेयर करते रहिए और लाइक करते रहिए हमारे वीडियोस को। हाँ जी दोस्तों, तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं सवालों का सिलसिला। और क्वेश्चन नंबर वन जो है वो हमारी स्क्रीन पर ये रहा। काफ़ी बढ़िया सवाल है दोस्तों। इस सवाल में हमसे पूछा जा रहा है कि how many fundamental rights are mentioned in our constitution, ठीक है। हमारे भारत के संविधान में कितने fundamental rights को जो है मेंशन करा गया है, ठीक है दोस्तों। ऑप्शंस आर फाइव, बी में कहा गया सिक्स, सी में कहा गया सेवन एंड डी में कहा गया एट। इन चारों में से जो है ये आपका करेक्ट आंसर है। ये हम सब लोग जानते हैं क्योंकि बहुत बेसिक सा सवाल आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है दोस्तों। अगला सवाल जो है आपका ये रहा हमारी स्क्रीन पर, और इस सवाल में कहा गया है according to the constitution of India which of the following is enforceable in the court, ठीक है ना। भारत संविधान के अनुसार नीचे दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा जो है which is enforceable in the court, ये आपको बताना है। Options are directive principles, B में कहा गया प्रियम्बल, सी में कहा गया fundamental duties एंड डी में कहा गया है fundamental rights. So A B C D चार ऑप्शंस आपके सामने पड़े हैं दोस्तों, इनमें से आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सही होने वाला है, ठीक है ना। तो दोस्तों हम सब जानते हैं कि अगर हमारे fundamental rights जो है वो वायलेट होते हैं तो हम जो है कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सकते हैं। तो ये वाला इसका सही होने की संभावना हो जाती है, fundamental rights वाला जो है ये आपका सही हो जाएगा, ठीक है ना। इसके बाद दोस्तों हमारा है क्वेश्चन नंबर थ्री, और क्वेश्चन नंबर थ्री में हमसे पूछा था कि which one which one among the following is not included in the fundamental rights embodied in the constitution of India. इनमें से कौन सा जो है वो हमारे fundamental rights का हिस्सा नहीं है जो कि हमारे भारतीय संविधान में fundamental rights दिए गए हैं। ऑप्शंस आपके ये रहे दोस्तों। ऑप्शंस में कहा गया है, ए में कहा गया है राइट टू इक्वालिटी, बी में कहा गया राइट टू फ्रीडम, सी में कहा गया राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन। ये टाइपिंग मिस्टेक है, इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा दोस्तों। तो चौथे में कहा गया है right to information. A B C D चार ऑप्शंस आपके सामने पड़े हुए हैं दोस्तों, और इसका जो सही आंसर है वो आपको पता है ये, ये वाला होने वाला है, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर दोस्तों हमारी स्क्रीन पर ये रहा, जो कि काफ़ी बढ़िया सवाल है। इसमें कहा गया which one of the following is the guardian of fundamental right, है ना, किसको जो है गार्जियन ऑफ fundamental राइट माना जाता है, ठीक है ना। लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, पॉलिटिकल पार्टीज या फिर जुडिशरी, ठीक है। तो इनमें से जो है कौन सा सही होने वाला है, ठीक है ना। तो दोस्तों हम सबको पता है, अगर आपने बेसिक इसका अच्छे से पढ़े होंगे FUNDAMENTAL RIGHTS के, तो आपको ये पता चले जाएगा कि जुडिशरी जो है उसी को माना जाता है guardian of the fundamental rights, ठीक है ना। सवाल नंबर पाँच काफ़ी मज़ेदार है दोस्तों, जिसमें कहा गया fundamental rights are not given to, ठीक, ठीक है। तो यह हमें बताना है कि ये जो FUNDAMENTAL RIGHTS होते हैं ये किसको नहीं दिए जाते, ठीक है ना। Bankrupt persons, aliens, person suffering from incurable diseases या फिर पॉलिटिकल सफरर्स, है ना। क्या बैंकरप्ट पर्सन्स इसका सही आएगा, एलियन सही आएगा, person suffering from incurable diseases सही आएगा या फिर पॉलिटिकल सफरर्स, ठीक है। सो ए बी सी डी चार ऑप्शन है और इनमें से जो सही ऑप्शन है वो आपका पॉलिटिकल सफरर्स वाला होता है। दोस्तों ये सवाल हम लोग पहले भी किसी वीडियो में डिस्कस कर चुके थे, तो उम्मीद है कि आपको इसका पहले से ही आइडिया होगा, ठीक है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है वो आपकी स्क्रीन पर ये रहा। इसमें कहा गया which part of the Indian constitution deal with fundamental rights, ठीक है ना। हमारे भारत के संविधान का कौन सा हिस्सा जो है वो FUNDAMENTAL RIGHTS से, अ, मतलब उस, उससे डील करता है, ये आपको बताना है। Options are part one, part two, part three या फिर part four. A B C D चार ऑप्शंस है और चारों में से आंसर जो सही वाला है वो ये वाला है, क्योंकि ये बहुत आसान सवाल है, बहुत बेसिक सा सवाल है और हम सबको इसका ऑलरेडी आइडिया भी है। चलिए, which of the following justiciable in nature, ठीक है ना। ये सवाल पहले भी पूछा गया थोड़ी देर पहले, लेकिन उस टाइम ये अलग पैटर्न में पूछा गया था हम लोगों से, तो इसका जवाब तो आना ही चाहिए आप सब लोगों को। इनमें से आपको बताना है कि इसमें से कौन सा जस्टिस, जस्टिसिएबल है नेचर के हिसाब से, ठीक है। FUNDAMENTAL DUTIES, DPSP, fundamental rights या फिर none of the above, A B C D, है ना। DPSP बोले तो directive principles of state policy, तो इसमें से जो सही ऑप्शन है वो आपका कौन सा हो जाएगा, वो आपका हो जाएगा FUNDAMENTAL RIGHTS, बोले तो ऑप्शन सी जो है that is going to be your correct answer, ठीक है दोस्तों। चलिए उसके बाद हमारा अगला वाला जो सवाल है वो क्या होने वाला है दोस्तों, वो है क्वेश्चन नंबर एट। और क्वेश्चन नंबर एट में हमसे क्या पूछा जा रहा है, इसमें कहा जा रहा है citizens of India do not have which of the following fundamental rights, ठीक है ना। Citizens of India do not have which of the following fundamental rights, जो भारत के जो सिटीजन्स हैं उनको इसमें से कौन सा जो है उनका FUNDAMENTAL राइट नहीं होता है, नीचे दिए गए ऑप्शंस में से, ठीक है ना। सो ऑप्शंस क्या क्या है, ए में कहा गया right to reside and settle in any part of India, ठीक है। बी में कहा गया right to acquire, hold and dispose property. C में कहा गया right to practice any profession, and D में कहा गया right to form cooperative societies, ठीक है ना। सो दोस्तों right to reside and settle in any part of India, ये तो हमारा राइट है, ठीक है ना। Right to acquire hold and dispose property, आपको पता है राइट टू प्रॉपर्टी जो उसको हटा दिया गया था, ठीक है ना। तो right to practice any profession भी है, तो right to form cooperative societies भी जो है वो हमें देखने को मिलता है। तो इसका जो सही आंसर है वो हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा इस हिसाब से, ठीक है ना। ये हमारा करेक्ट जवाब इसका है। उसके बाद दोस्तों ये हमारा है क्वेश्चन नंबर नाइन, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है और इसमें पूछा जा चुका है क्या, which one of the following statements is correct. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट होने वाली है। Rights are claims of the state against the citizen, ठीक है। Rights are privilege which are incorporated in the constitution of the state, ठीक है। इसके अलावा है rights are claims of the citizens against the state, या फिर rights are privilege privileges of a few citizens against the many, ठीक है ना। ए बी सी डी चार बढ़िया वाले ऑप्शन है और इनमें से जो सही जवाब है वो कौन सा होने वाला है दोस्तों, अगर आपको आइडिया नहीं है तो बता दूं ये वाला आपका होने वाला है, ठीक है। दोस्तों ये सवाल आपसे ना कई सारे पेपर्स में ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं इस तरह के सवाल, और ये रिपीट होते हैं क्वेश्चन, लेकिन क्या किया जाता है कि इनका ना थोड़ा पैटर्न बदल दिया जाता है सवालों का, उस हिसाब से हमें जो है ये सवाल नए लगने लगते हैं। अदरवाइज ये सारे सवाल कभी ना कभी जो है पेपर में ज़रूर पूछे जा चुके होंगे अलग अलग तरह के, ठीक है। तो in the Indian constitution the right to equality is granted by which article they are, ठीक है ना। आपको बताना है कि भारतीय संविधान में जो राइट टू इक्वलिटी है उसको ग्रांट किया गया है कौन से आर्टिकल्स में और वो कौन कौन से हैं। Options are article thirteen to article seventeen A option, B option कहते हैं आर्टिकल 14 टू आर्टिकल 18, ठीक है। C option says article 15 to article 19 and D option says article 16 to article 20। तो इसमें से जो सही है वो कौन सा वाला है दोस्तों, सबको पता है कि वो ये वाला सही होने वाला है, आर्टिकल 14 टू आर्टिकल 20। बहुत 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 आसान और बहुत मज़ेदार और बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 11 जिसमें हमसे पूछा गया है in which article of the constitution equal protection of law is provided, ठीक है ना। In which article of the constitution, कौन सा ऐसा आर्टिकल है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का जहां पर हमें क्या है equal protection of law is provided की बात की जाती है। सो आर्टिकल 12, आर्टिकल 13, आर्टिकल 14 या फिर आर्टिकल 15, ए बी सी डी, चार आपके पास बढ़िया वाले ऑप्शंस हैं। सवाल नंबर 11 आपसे पूछा जा रहा है और इसका जो सही है वो कौन सा आपका होने वाला है। तो दोस्तों इसका जो सही वाला आंसर है वो है आपका ऑप्शन सी, बोले तो आर्टिकल 14, ठीक है। दोस्तों इसके बाद आपका जो है ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 12 जिसमें पूछा गया which article of the Indian constitution prohibits discrimination on the grounds of religion, race, caste, sex and place of birth, ठीक है ना। दोस्तों आपको बताना है कि ऐसा कौन सा आर्टिकल है जो ये हम जो हमारी जो क्या कहते हैं इसको बात करता है, which of which article of Indian constitution prohibit discrimination, discrimination को प्रोहिबिट करने की बात करता है on the grounds of religion, race, caste, sex and place of birth, ये आपको बताना है। तो ये आपका कौन सा आर्टिकल होने वाला है दोस्तों, ये आपसे सवाल पूछा जा चुका है।
तो ये आपका सवाल होने वाला है, ये वाला। दोस्तों आपके ऑप्शन ये रहे आर्टिकल 25, आर्टिकल 19, आर्टिकल 23, आर्टिकल 15 और इसका जो सही आंसर है वो आर्टिकल है हमारा कौन सा, वो है आर्टिकल 15, यानी बोले तो ये वाला। ये आपका बिल्कुल सही जवाब है इसका, ठीक है। इसमें कंफ्यूज मत होना, यही है इसका आंसर। अगर आप ढंग से पॉलिटी पढ़ोगे तो आपको ये सारी चीज़ें पता चल जाएंगी। चलिए उसके बाद ये सवाल, ये बहुत बेसिक सा सवाल है और इसका तो मैक्सिमम लोगों को ऑलरेडी आंसर पता होगा। आपके वैसे कितने इसमें से सही होंगे आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। ये है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन जिस पे पूछा गया है कि in which of the following articles of the Indian constitution the abolition of untouchability has been guarantee, ठीक है ना। तो हमारा एक कॉन्स्टिट्यूशन का कौन सा आर्टिकल है जिसमें एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी जो है वो गारंटी की गई है, ठीक है। ऑप्शंस आर आर्टिकल चौदह, आर्टिकल पंद्रह, आर्टिकल सोलह या फिर article seventeen. A B C D, article fourteen, article fifteen, article sixteen, article seventeen, A B C D. चार ऑप्शंस हमारे पास बढ़िया वाले हैं और हम सबको ही इसका आंसर ऑलरेडी पता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो है वो आपसे पूछा जा रहा है दोस्तों। इसका जो आंसर है वो आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है ना, आर्टिकल सेवनटीन। बहुत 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 बार इसको अलग अलग पेपरों में पूछा जा चुका है इस सवाल को, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है ये। ये हमारा अगला सवाल है दोस्तों जिसमें पूछा गया in which one of the following categories of fundamental rights incorporates protection against untouchability as a form of discrimination, ठीक है ना। बात की जा रही है कि which one of the following categories है ना, कौन सी इसमें ऐसी कैटेगरी है ऑफ fundamental rights जो इनको करती है incorporate protection against untouchability as a form of discrimination, ठीक है ना। तो options are right against exploitation है ना, ये टाइपिंग मिस्टेक के लिए मैं एक बार फिर से माफ़ी चाहूँगा। राइट, ये दूसरा वाला राइट यहाँ पे लिखा गया है। So right against exploitation, right to freedom, right to constitutional remedies या फिर right to equality. A B C D चार ऑप्शंस आपके पास बढ़िया वाले, तो आपको इसमें से ढूंढना है सही वाला जवाब जो है वो कौन सा होने वाला है आपका इसमें से। तो कौन सा होने वाला है दोस्तों, ये आपका होने वाला है क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन और फोर्टीन का जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन डी, बोले तो राइट टू इक्वलिटी, ये वाला, ठीक है। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं हम आगे की ओर, और आगे जो है हमारा है कौन सा वाला, आगे है हमारा ये वाला question number fifteen. Question number fifteen में जो है हमसे पूछा जा रहा है कि which one of the following does not fall within the purview of article twenty one of the constitution, ठीक है ना। इनमें से कौन सा जो है आर्टिकल ट्वेंटी वन के दायरे में नहीं आती हैं चीज़ें, ये आपको बताना है। Options are medical aid to injured by a doctor, A में कहा गया है, ये कहा गया ऑप्शन ए में। बी में कहा गया है sexual harassment of women at work place, C में कहा गया है दोस्तों सी ऑप्शन में कहा गया है pollution of the quality of air and D में कहा गया है कैपिटल पनिशमेंट। तो इसमें से कौन सा सही होने वाला है? ठीक है, A B C D, medical aid to injured by a doctor, sexual harassment of women at work place, दूसरा pollution of the quality of air और कैपिटल पनिशमेंट जो है वो आपका ऑप्शन डी में पूछा गया है। तो दोस्तों इसमें से यही वाला सही भी हो जाएगा, ये आपको पता होना चाहिए। चलिए ये हमारा है हमारा क्वेश्चन नंबर 16 आपकी स्क्रीन पर। इसमें पूछा गया है in the constitution of India promotion, in the constitution of India promotion of international peace and security is included in the, है ना। तो हमारे जो भारत का संविधान है वो बात करता है promotion of international peace and security, है ना। तो ये कहाँ किस हिस्से में इंक्लूड करता है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के। Options are preamble to the constitution, B कहता है directive principles of state policy, C option कहता है fundamental duties and D option कहता है नाइन्थ स्केड्यूल, ठीक है ना। तो दोस्तों A B C D, preamble to the constitution, directive principles of state policy, fundamental duties या फिर नाइन्थ स्केड्यूल में ऐसी जैसा कुछ इंक्लूडेड है, तो वो है हमारी fundamental sorry directive principles of state policy में। काफ़ी मज़ेदार सवाल है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 17 काफ़ी ज़बरदस्त सवाल है। इसमें पूछा गया है which principle among the following was added to the directive principles of state policy by forty second amendment to the constitution, ठीक है ना। ये आपको बताना है, ये काफ़ी ज़बरदस्त सवाल है। इसमें आपसे पूछा जा चुका है कि कौन सा ऐसा प्रिंसिपल था जो एडेड करा गया था फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के तहत हमारे directive principle of state policy वाले उसमें, ठीक है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। सो ऑप्शंस आपके लिए ये रहे। ए में कहा गया equal pay for equal work for the both both man and women. B में कहा गया है participation of workers in the management of industries. C option कहता है right to work, education and public assistance. C में डी में कहा गया है securing living wage and human conditions of work to workers, ठीक है। तो ये हमारे कितने हो गए, ये हो गए हमारे ए बी सी डी, चार ऑप्शंस हमारे दोस्तों ये हो गए। और इसमें से जो हमारा जो सही वाला जवाब है वो है हमारा ये वाला, ठीक है, पार्टिसिपेशन ऑफ सॉरी हाँ बी वाला है हमारा। इसमें कहा गया है participation of workers in the management of industries, ये आपका इसका जो है सही जवाब आपका होने वाला है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 18 जो है ये भी काफ़ी लंबा टाइप का है, इसको भी थोड़ा सा और कम करना पड़ेगा। इसमें कहा गया है which one of the following statements relating to the directive principle of state policy is not correct, है ना। तो नीचे जो स्टेटमेंट्स दी गई हैं तो ये जो है directive principles of state policy से रिलेट करती हैं, इनमें से कौन सी जो है वो सही नहीं है ये आपको बताना है, ठीक है। इनकरेक्ट का पूछा जा रहा है, not correct कौन सी है। So the provisions contained in part fourth of the constitution of India shall not be enforceable by any court, एक। दूसरे में कहा गया the directive principles of state policy are fundamental in the governance of the country, ठीक है।
सी में कहा गया it shall be the duty of the state to apply the directive principles in making laws, ठीक है। डी में कहा गया है the directive principles are directed in making India an advanced capitalist country in of the world, ठीक है। तो ए बी सी डी चारों बढ़िया वाले ऑप्शंस है दोस्तों, आपको बताना है कि इसमें से जो है आपका कौन सा सही जवाब होने वाला है, ठीक है। इसमें से जो सही जवाब है वो है आपका option D, the directive principles are directed in making India an advanced capitalist country of the world, ठीक है ना, ये वाला आपका सही होने वाला है इसमें। चलिए इसके बाद हमारा जो है क्वेश्चन नंबर 19 स्क्रीन पर आ चुका है, जिसमें कहा गया है in India separation of judiciary from the executive is enjoined by, ठीक है ना। बात की जा रही है कि हमारे भारत में सेपरेशन ऑफ जुडिशरी जो है from the executive is enjoined by किसके थ्रू, ये आपको बताना है। So options are the preamble of the constitution, दूसरा कहता है directive principle of state policy, C this option कहता है seventh schedule, and D option कहता है द कन्वेंशनल प्रैक्टिस, ठीक है। सो ए बी सी डी चार बढ़िया वाले ऑप्शंस दोस्तों आपके सामने ये रहे। अब आपको बताना है कि इसका जो सही आंसर है वो आपका कौन सा होने वाला है, ठीक है। तो मैं बता दूं आपको वो आपका आंसर है ये वाला, directive principle of state policy की बात की जा रही है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 20 दोस्तों आपकी स्क्रीन पर ये रहा, जिसमें पूछा जा रहा है article 46 of the constitution of India refers to the promotion of educational and economic interest of, ठीक है ना। जो article 46 of the Indian constitution है वो रेफर करता है the promotion, the promotion of educational and economic interest of, है ना, किसके इंटरेस्ट में। आपके पास ऑप्शंस ये रहे। ए में कहा गया रिलीजियस माइनॉरिटीज़ की बात की जा रही है, बी में कहा schedule caste, schedule tribes and other weaker sections, C में कहा गया displaced persons from large irrigation projects, and D में कहा गया द इकोनॉमिकली डिप्राइव्ड, है ना। तो चारों बहुत बढ़िया वाले ऑप्शंस है ना, ये ढूंढ पाना काफ़ी मुश्किल अगर आपने इसको ढंग से पढ़ा ना हो तो। क्वेश्चन नंबर 20 आपसे पूछा जा रहा है और इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो आपसे आपका कौन सा, वो है आपका पार्ट इसका है बी वाला, ठीक है ना, ये वाला, ठीक है। इसमें बात की जाती है schedule caste, schedule tribes and others weaker sections की, ठीक है। ये आपका हो गया। देन आपका ये है हमारा सवाल नंबर 21 जिसमें पूछा जा रहा है which one of the following articles direct state government to organise village panchayat, ठीक है ना। Which one of the following articles, यानी इनमें से कौन सा ऐसा आर्टिकल्स है which directs state government to organise village panchayat, ठीक है ना, वो जो डायरेक्ट करता है state government to organise village panchayat. So article 33, article 40, article 48 या फिर आर्टिकल 50। ए बी सी डी चार बढ़िया वाले ऑप्शंस यहाँ पर दे रखे हैं, आर्टिकल 33, आर्टिकल 40, आर्टिकल 48 या फिर आर्टिकल 50। ए बी सी डी चार ऑप्शंस आपके सामने दोस्तों पड़े हुए हैं, तो इसमें से जो सही वाला है आपका वो आपका आर्टिकल 40 की बात करता है, ठीक है। ये वाला जो है ये आपका सही आंसर होने वाला है, ठीक है दोस्तों। चलिए ये है दोस्तों हमारा अगला सवाल। इस वाले सवाल में क्या पूछा जा रहा है, इसमें पूछा जा रहा है in which of the following years the fundamental duties have been added to the existent fundamental rights in the constitution of India ना। In which of the following years है ना, इनमें से कौन से साल में जो है the fundamental duties have been added to the existent fundamental rights in the constitution of India, ये आपको बताना है। सो ऑप्शंस आर 1965, ठीक है, 1976, 1979 या फिर 1982। तो इसमें से आपका जो है कौन सा सही जवाब होने वाला है दोस्तों, ये आपको हमें बताना है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका 1976। ये लगभग सभी लोगों को पता है, अगर आपने FUNDAMENTAL DUTIES पढ़ी होंगी तो ये सवाल जो है आपको, आप दो में, दो सेकंड में आप इसका आंसर कर लोगे दोस्तों, ठीक है। दोस्तों ये सवाल, ये भी काफ़ी मज़ेदार सवाल है। इसमें पूछा जा रहा है कि जो fundamental duties were included in the constitution of India on the recommendation of, किसकी रिकमेंडेशन पे जो है हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में FUNDAMENTAL DUTIES को इंक्लूड करा गया था, ये आपको बताना है। Balwant Rai Mehta committee option A कहता है, बी कहता है लिंजन कमेटी, ठीक है, सी ऑप्शन कहता है Swaran Singh committee and D कहता है Thakkar committee. So A B C D चार आपके पास कमिटीज़ के नाम दिए हुए हैं यहाँ पर, इनमें से आपको जो सही वाला है वो ढूंढ के बताना है दोस्तों, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 23 आपसे पूछा जा रहा है और इसका सही ऑप्शन है आपका स्वर्ण सिंह कमेटी। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित हो रही होगी ये वीडियो। ये हमारा क्वेश्चन नंबर है 24, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 23 पे हम लोग पहुँच चुके हैं, पता भी नहीं चला। चलिए ये हमारा 24वां सवाल हमारी स्क्रीन पे रहा, जिसमें कहा गया है to uphold and protect the sovereignty, है ना, इसको अपहोल्ड एंड प्रोटेक्ट करने की बात करिए, sovereignty, unity and integrity of India is a provision made in, ठीक है ना, ये प्रोविजन जो है ये किसमें बनाया गया है, ठीक है, ये आपको बताना है। क्या ये preamble of the Indian constitution में है या फिर directive principle of state policy में ऐसा देखने को मिलता है, FUNDAMENTAL RIGHTS में ये चीज़ें देखने को मिलती है या फिर FUNDAMENTAL DUTIES में हमें ये सब देखने को मिलता है। ए बी सी डी चार ऑप्शंस आपके पास बढ़िया वाले रहे। 24वां सवाल हमारी स्क्रीन पे ये रहा दोस्तों, तो आपको बताना है कि इसका जो सही आंसर है वो कौन सा होने वाला है दोस्तों, वो हमारी है FUNDAMENTAL DUTIES, ठीक है। चलिए इसके बाद जो है दोस्तों हमारा अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 25, which one of these is not a fundamental duty, इनमें से कौन सा जो है वो हमारी FUNDAMENTAL DUTY नहीं है, ये आपको बताना है। फर्स्ट है to abide by constitution and respect the national flag, B कहता है to promote harmony and brotherhood, C option कहता है to uphold and protect the sovereignty and D option कहता है abolition of titles except military and academic, ठीक है ना। ए बी सी डी चार बढ़िया वाले ऑप्शंस। 25वां सवाल आपकी स्क्रीन पर आपसे पूछा जा रहा है दोस्तों, और हम सबको पता है कि इसको छोड़ के जो है ये सारे के सारे जो है बाकी हमारी FUNDAMENTAL DUTIES का हिस्सा है, ठीक है।
दोस्तों क्वेश्चन नंबर 26 आपकी स्क्रीन पर ये रहा, जिसमें पूछा जा चुका है under the constitution of India which one of the following is not a fundamental right, है ना। एक बार फिर से वैसा ही सवाल है कि under the constitution of India नीचे दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा जो है हमारी FUNDAMENTAL DUTY देखने को नहीं मिलती है। Options are to vote in public elections, to develop the scientific temper, to safeguard public property, to abide by the constitution and respect its ideals. A B C D चार ऑप्शंस आपके पास हैं दोस्तों। मुझे लगता है इसका तो मैक्सिमम लोगों को ऑलरेडी पता ही होगा कि इसका आंसर क्या होने वाला है, ठीक है। तो इसका जो है इसका आंसर आपका होने वाला है ये वाला, ठीक है, क्योंकि इस तरह की तो कोई बात ही हमारी FUNDAMENTAL DUTIES में नहीं होती है, ठीक है। बाकी ये वाले तो हमारे करेक्ट ऑप्शंस हो जाते हैं, ठीक है। ऑप्शन ए जो है वो आपका करेक्ट हो जाता है इसमें, यानी कि to vote in public elections, ठीक है ना। ये रहा दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर 27 और इसमें क्या पूछा जा रहा है, इसमें पूछा जा रहा है fundamental duties are given in which part of the constitution, है ना। FUNDAMENTAL DUTIES जो है वो कौन से हिस्से में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के बताई गई हैं, ये आपको बताना है, ठीक है ना। तो दोस्तों वो हमारे कौन से इसके fundamental duties are given in which part of the constitution, options are part 1, part 2, part 3 या पार्ट 4 ए। तो दोस्तों इनमें से आपका कौन सा सही होने वाला है ये आपको बताना है, ठीक है। तो दोस्तों इसका जो है यही वाला सही है आपका, ठीक है ना। ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका सवाल है। तो दोस्तों ये है हमारे पार्ट 4 ए में, ठीक है। चलिए दोस्तों ये रहा हमारा अगला वाला, बोले तो क्वेश्चन नंबर 28, और इसमें क्या पूछा जा रहा है, इसमें पूछा जा रहा है हमसे which one of the following is not a fundamental duty of the citizens of India, है ना। वैसा ही सवाल एक बार फिर से आया कि नीचे दिए गए ऑप्शंस में से कौन सी जो है FUNDAMENTAL DUTY नहीं है हमारे इंडिया के सिटीजन्स की, ठीक है। Options are to develop scientific temper, humanism and the spirit of inquiry and reform, ठीक है। दूसरा ऑप्शन कहता है to safeguard public property and to abjure violence, ठीक है। सी ऑप्शन कहता है to uphold and protect, protect the sovereignty, unity and integrity of India, ठीक है। एंड डी ऑप्शन कहता है to practice family planning and to control population, ठीक है। सो ए बी सी डी चार बढ़िया वाले ऑप्शंस हमने आपको बता दिए दोस्तों। अब आपको बताना है कि इनमें से जो है आपका सही जवाब कौन सा होने वाला है, ठीक है। तो आपका जो सही वाला ऑप्शन है वो है आपका, बोले तो ये वाला। देखिए ना ये कैसे है हमारी fundamental duty, to practice family planning and to control population. हालाँकि कोई ऐसा करे तो बड़ी अच्छी बात है, but this is not the part of our fundamental duties, ठीक है ना। चलिए ये है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन जिसमें कहा गया है which one of the following is a fundamental duty in India है ना? इनमें से कौन सी जो है हमारे इंडिया में fundamental ड्यूटी हमें देखने को मिलती है हमारी कॉन्स्टिट्यूशन के तहत। Separation of judiciary from executive एक to value and preserve the rich heritage and of our composite culture free and compulsory education for children ठीक है ना? और डी में कहा गया abolition of untouchability so A B C D चार आपके पास बढ़िया वाले ऑप्शन हैं दोस्तों। तो इनमें से आपको बताना है कि कौन सा आपका सही होने वाला है, ठीक है? तो आपका इसमें से कौन सा सही होने वाला है दोस्तों, वो है आपका ऑप्शन ये वाला, ठीक है? इसमें आपसे पूछा गया है कि which one of the following is the fundamental duty in India ना? इनमें से कौन सी जो है हमारी fundamental ड्यूटी है, ठीक है ना? तो क्योंकि बाकी तो ये तो नहीं है ना, ये सारी चीज़ें तो हम लोगों ने ये ऑलरेडी हमने पढ़ी थी fundamental rights वगैरह में, ये नहीं है, ठीक है ना? और ये भी नहीं है, एजुकेशन की बात भी नहीं है ना, तो यही हमारी आ जाती इसमें fundamental ड्यूटी, तो यही हमारा सही वाला आंसर होगा, ठीक है। चलिए, ये है दोस्तों हमारे आज के वीडियो का तीसरा, ये तीसवां सवाल यानी कि लास्ट क्वेश्चन। तो दोस्तों इसमें पूछा गया है कि which of the following committees recommended inclusion of fundamental duties. देखिए कौन सी इनमें से ऐसी कमेटी है जिसने इसकी बात करी थी कमेटी की इंक्लूजन की, ये आपको बताना है। Options are Tarapore committee, Radhakrishna committee, Balwant Rai Mehta committee या फिर Swaran Singh committee. A B C D चार बढ़िया वाले ऑप्शंस आपके सामने दोस्तों ये रहे, इनमें से आपको बताना है कि आपका सही वाला आंसर कौन सा होने वाला है। तो दोस्तों ये हमने पहले भी डिस्कस करा था थोड़ी देर पहले, तो ये हमारा स्वर्ण सिंह कमेटी वाला फिर से आ गया, ठीक है। तो उसमें और इसमें फ़र्क ये है कि वो सवाल अलग पैटर्न में पूछा गया था और ये अलग पैटर्न में पूछा गया, ठीक है। तो दोस्तों ठीक है, बढ़िया, आज के हमने तीस सवाल डिस्कस करे। आपको ये वीडियो कैसा लगा, आपके लिए कितना हेल्पफुल ये वीडियो रहा, हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। बने रहिए हमारे चैनल के साथ, ऐसे ही एमसीक्यू वाले आपके लिए बढ़िया बढ़िया वीडियो में लाता रहूँगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही, तो मिलता हूँ आपके साथ अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।